इस वीडियो में हमने आपको इस santwani का स्पष्टीकरण मराठी और उर्दू दोनों में समझाया है। WORD टू WORD, शब्द से शब्द का अर्थ इसी वीडियो में हमने आपको समझाने की कोशिश की है ताकि आपको ये santwani आसानी से और आसान लफ्ज़ों में समझ में आए। और इसी के साथ में क्वेश्चन आंसर, प्रश्न के उत्तर इसी में, इसी वीडियो में आपको समझा के देने की कोशिश की है। स्वमत भी हमने इसी वीडियो में आपको बताने की कोशिश की है ताकि आपको पूरी की पूरी santwani की जो पहली अ है वो समझ में आए। तो बने रहिए आखिरी तक इसी वीडियो में हमारे साथ ताकि आपकी ये पूरी सबक मुकम्मल हो। तुमचा पूर्ण हा पाठ santwani पूर्णच्या पूर्ण तुम्हाला कळायली पाहिजे। स्वागत आहे तुमचं आमच्या यूट्यूब चॅनल 4GSCHOOLमध्ये। आपण आज अभ्यासणार आहोत इयत्ता दहावीचा मराठी विषय है ना। तर याच्यामध्ये आपण पाठ नंबर 2 आहे, लेसन नंबर आपला, तो आपण अभ्यासणार आहोत। याच्यामध्ये santwani आपल्याला अभ्यासायची आहे। अ मध्ये आपल्याला संत शेखमहंमद सांगती सेवा याबद्दल अभ्यासणार आहोत। सबसे बड़ी इम्पॉर्टंट अच्छी बात, आपको ये santwani क्यों सीखनी है, सगळ्यात महत्त्वाचं म्हणजे हे जर तुम्हाला कळालं तर तुम्हाला पूर्ण santwani कळायला पण फार सोपं जाणार। ते कसं, ही santwani आहे शेखमहंमद सांगती सेवा यांनी लिहिलेली। याच्यामध्ये तुम्हाला सज्जन माणसं जे असतात है ना, सज्जन किसे कहा जाता है, अच्छा इंसान किसे कहा जाता है, ये कैसा पहचानना, ये इन्होंने अपने WORD में, शब्द में लिखने की, की कोशिश की है इस अभंग में। तो वो किस तरह आपको समझाते हैं, अलग-अलग दृष्टांत उन्होंने आपको दिए हैं, जिसे दृष्टांत यहाँ पे लिख के बताया है WORD, आप देख सकते हैं। यहाँ पे दृष्टांत इसे कहते हैं, दृष्टांत मतलब उदाहरण जिसे कहते हैं, एग्जाम्पल। अलग-अलग एग्जाम्पल आपको दिए गए हैं। उन एग्जाम्पल में आप देख सकते हो, आपको नजर आएंगे आपको नारियल, यहाँ पे फनस, उसके बाद में ये केतकी का झाड़ आपको नजर आएगा यहाँ पे। ये भी उन्होंने समझाया है कि किस तरह से उसका उदाहरण उदाहरण दिया है आपको, एग्जाम्पल, वो सारे आपको ये चीज़ आपको इसमें समझ में आएंगी। तो बने रहिए हमारे साथ में। अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को, ताकि हमारी हौसला और आमची हिम्मत अजून वाढेल आणि आम्हाला प्रोत्साहन भेटेल नवीन नवीन व्हिडिओ तयार करण्यासाठी। आणि शेअर करा आपल्या मित्रामध्ये, ताकि जो पढ़ाई से अब दूर है उनको पढ़ाई करने का आसानी से म-, आ, मौका मिले। चलो चलते हैं इस पोयम के, इस अभंग के ओर।
santwani शेखमहंमद सांगती सेवा संत शेख मोहम्मद यांनी लिहिलेले आहेत। ये सत्रहवें शतक में हुए थे, इनका जो दौर था सत्रहवें शतक का दौर था इनका, जब ये इन्होंने ये लिखी थी, इसलिए सत्रहवें शतक ऐसा यहाँ पे लिखे वाला है। संत कवी संत शेख महम्मद यांनी मराठी, हिंदी, उर्दू, फारसी या भाषात काव्य रचना केलेली आहे। बच्चों, आप आज मराठी पढ़ रहे हो, इन्होंने देखिए हिंदी भी सीखी थी, उर्दू भी सीखी थी, फारसी भी उनको आती थी। इन्होंने ये सब सीखा तो सीखा, पर उसमें लिखान भी किया उन्होंने, मतलब उनके लफ्ज़ों को उनमें अपने अल्फाजों में बयान करने की कोशिश भी की और उनको लिखने की कोशिश की। तो आज जो आप जो पढ़ रहे हैं तो लैंग्वेज कोई बुरी नहीं होती है, सिर्फ आपको पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, सीखना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। सीखिए और उसको ऑब्जर्व कीजिए, समझिए और अपने LIFE में यूज़ कीजिए। और महाराष्ट्र की ये मराठी भाषा होने की वजह से आपको सीखना लाजमी है। चलो देखते हैं इनका आगे चल परिचय। रूपके, भारूड, अभंग इत्यादि सुमारे तीनशे स्फुटक स्फुटक कविता त्यांनी लिहिल्या आहेत। मतलब उन्होंने ये जो अभंग आप पढ़ रहे हो वो भी उसमें उनका ही लिखे वाला है, इसे अभंग कहते हैं। उसको किस तरह लिखा जाता है आपको समझ में आएगा आगे चल के। लिहिले त्यांनी कविता लिहिलेल्या आहे। योग संग्राम, पवन विजय, निष्कलंक प्रबोध या त्यांच्या मराठीतील प्रमुख ओवीबद्ध रचना आहेत। मतलब ये इनकी इम्पॉर्टंट सब जो महत्वपूर्ण रचनाएं आहेत त्यांची, हे इथं समजून देण्याचा प्रयत्न केलेला आहे। पाहू आता प्रस्तुत अभंगात, मतलब इस अभंग अभंग में, प्रस्तुत मतलब ये अभंगात साधूच्या अंतरंगाचे दर्शन घडवलेले आहे। साधु मतलब अच्छा इंसान, वो कोई भी हो सकता है, ना ही कोई कपड़े पर्टिकुलर कपड़े पहनना या पर्टिकुलर चीज़ें इस्तेमाल करना, उसी को साधु कहते हैं। साधु मतलब अच्छा सज्जन इंसान जिसे कहते हैं, जो बुरा काम कभी नहीं करता है, हमेशा अच्छे काम करता है, उसको किस तरह। तसेच साधुत्व ओळखण्याचे निकष मतलब कुछ एग्जाम्पल है ना, कुछ नियम, निकष मतलब नियम, विविध दृष्टांत एग्जाम्पल उदाहरण स्पष्ट केले आहेत। स्पष्ट मतलब समझाना, बता के दिए हैं आपको, है ना। स्पष्ट मतलब समझाना, बता के देना। तो प्रस्तुत अभंग में उन्होंने अच्छे इंसान, अच्छा जिसे साधु आप बोलते हैं अच्छे इंसान को, है ना, वो किसी का बुरा नहीं करता, सबके साथ अच्छा करता है, हमेशा सच बात करता है, अच्छा अच्छे बातें समझाता है, अच्छे अच्छे उपदेश करता है। वो अलग अलग धर्म में अलग अलग जाति की तरह होते हैं। जैसा मुस्लिम धर्म में मौलवी होते हैं, हिंदू धर्म में साधु जो होते हैं, पुजारी जिसे कहा जाएगा, या सज्जन इंसान की क्रिश्चियन धर्म में फादर जिसे कहते हैं, या अलग अलग तरीके से अलग अलग धर्मों में उनको कहा जाता है, अलग अलग नामों से पुकारा जाता है, ताकि सब लोगों को समझ में आए कि ये अच्छे इंसान है, उसको अलग अलग लक़ब से बुलाते हैं। तो साधु भी इसी तरह से यहाँ पे एक WORD लिया गया है, आप इसे मौलाना या मौलवी भी कर सकते हैं, आपके हिसाब से जो भी आप समझे आप अच्छे इंसान को बुला सकते हो। और लोग समाज जो इंसान को पहचानता है अच्छे नामों से, वो यहाँ पे एक पर्टिकुलरली एक आइडेंटिफिकेशन के लिए लिया गया है साधु। तो आइए इस कविता के WORD टू WORD तरफ आप चलते हैं। हमने इसका आंसर शब्द तो शब्द आपको लिख के बताया है इसमें। आइए ये आपको यहाँ पे समझ में आएगा। हमने आपको कोशिश की है बारकाई से हर WORD और हर शब्द का अर्थ समझा के देने की। केवड्याचे झाड मतलब केतकी जो होता है उसको केवड्याचे झाड कहते हैं। सुगंधी झाड़ होता है वो, है ना। काट्यांचे वेढे मतलब केतकी जो झाड़ होता है उसको कांटे के वेढे होते हैं, अलग अलग कांटे उसको घेरे रखते हैं। वेढले म्हणजे घेरलेले, सब बाजू से उसको घेर लेना। भीतरी निज निपजती केवड़े मतलब सब तरफ से अगर कांटे भी रहे तभी अंदर वहाँ पे आपको केवड़ा नजर आता है। केवड़ा इतना सुगंधी होता है कि उसकी खुशबू अगर आपने लगाए आपके उसका इतर आता है, बहुत सारी चीज़ आते हैं, वो अगर आपने यूज़ किए तो उसकी बहुत दिन तक जो सुगंध है, खुशबू जिसे कहते हैं, वो कभी दूर नहीं जाती। इतने सुगंध की उसकी पाती होती है, है ना। यहाँ पे एक उदाहरण दे, केतकी को बोले, है ना, केतकी की झाड़ को कितने कांटे वेड़े होते हैं, मतलब सब तरफ से कांटे का झाड़ होता है केतकी, फिर भी उसके अंदर भीतरी निपजती मतलब उसके अंदर जो अंदर पनपना, उत्पन्न होने, पैदा होने, उसका अर्थ आपने आपको यहाँ पे बताया है, उत्पन्न होने, पैदा होने। उसके अंदर केवड़ा, केतकी सुगंध पाती, ये केवड़ा उसके अंदर जन्म लेता है, वो फल उसके अंदर आता है। तो आप सोच सकते हो इंसान कितना भी ऊपर से कठोर, कितना भी जोर से बोलने वाला, डटाने वाला अगर हुआ तो उसके अंदर भी एक अच्छा इंसान, एक रहमदिल इंसान मौजूद होता है। ये इस एग्जाम्पल में आपको समझाया गया है। तैसे साधूचे शब्द गाढे, उसी तरह त्याचप्रमाणे, तैसे मतलब त्याचप्रमाणे साधूचे शब्द गाढे, उसी तरह साधु के गाढ़े मतलब सखोल, कळकळीचे मतलब भक्ति ने युक्त शब्द, ऐसा समझ में आई है। गाढ़े मतलब यहाँ पे शब्दशः अर्थ लेना चाहिए आपने। इतना मरमरते से वो आपको बोलते हैं कि इतना, जिसे कहा जाता है urdu में दिल से समझाते हैं कि बेटा ऐसा मत करो, माँ बाप जैसा कुछ बुरा कर रहे हैं बच्चे तो समझाते हैं। उसी तरह साधु भी अपने जो दासी होते हैं, शिष्य होते हैं, उनको इतना प्यार से समझाते हैं कि उनको अपने बच्चों तरह वो समझते हैं।
परोपकारा लागी मतलब दूसऱ्यावर उपकार करण्यासाठी, है ना। वैसे ही वो साधु समझाता है अपने दूसरे बच्चों को दूसरों पे उपकार करने के लिए। ये पहले चार शब्द का, चार कड़वों का यहाँ पे अभंग का अर्थ बताया गया है। आगे चलते फणस सर्वांगी कांटवलेले मतलब फणस जो झाड़ होता है, एक झाड़ है फणस, वो सर्वांगी मतलब पूरे अंग पे, यहाँ पे उसको हमने शब्द लिख के बताया, पूरे उसके आजू बाजू काटवलेले मतलब काटेरी, सब फणस के आजू बाजू कांटे होते हैं, वो कांटे से घेरा हुआ होता है। भीतरी जो फल आता है वो पूरा कांटेदार होता है साइड से, उसको आप हाथ लगाएंगे तो आपको कांटे चुभते हैं। भीतरी महा गोडी ने कोंदले मतलब भीतरी मतलब अंदर, है ना, महा मतलब बहुत ज्यादा, गोडी ने मतलब मिठास से, कोंदले मतलब गच्च भरलेले, है ना, कोंदले मतलब गच्च भरलेले, यहाँ पे उसका अर्थ हमने लिख के बताया है। तो फणस जिस तरह होता है आप देख सकते हो, फणस का चित्र आपको नजर आएगा, उस फणस के चित्र के हिसाब से आप देखेंगे तो वो इतना कांटेदार होता है, तभी उसके आजू बाजू जो अंदर जो इतना मिठास भरे फल होता है, इतना मीठा मिठास भर होता है कि वो खा के आप सोचेंगे इतना कांटेदार फल और इतनी मीठी चीज़ अंदर मिल सकती है, आप हैरान हो जाएंगे। तैसे साधु हृदय झाले, उसी तरह साधु का हृदय या मन होता है वो झाले होता हो जाता है। उसी तरह जो अच्छा इंसान होता है, सज्जन इंसान होता है, उसी तरह का बन जाता है। वो कोई भी चीज़ अपनी अच्छी ही बताने की कोशिश करता है और उसके अंदर अच्छा ही भरी होती है, पर वो कठोर शब्द में अपने दटा के ब-, बोलने की कोशिश करता है तो लोग बुरा मान जाते हैं, पर बुरा नहीं माने। क्या कहते हैं, बोधा संगे, बोध मतलब उपदेश, संगे मतलब उनके साथ में, परियेस मतलब लक्षात घ्यावे ऐका, जो उनके साथ में रहता है, उनके उपदेश समझता है, वो अच्छा बन जाता है। तो अच्छा सुनेगा इंसान तो अच्छा बनेगा। तो हमेशा अच्छे बच्चों के साथ में आप अगर रहेंगे तो अच्छे बनेंगे, बुरे बच्चों के साथ में रहेंगे तो बुरा बनेंगे। ये समझाने के यहाँ पे संत शेख मोहम्मद हमको कोशिश कर रहे हैं, बोल रहे हैं। उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया, कौन था, पहला एक केतकी का झाड़ का दिया, दूसरा फनस का दिया। और फनस का कांटेदार होता है, अंदर मीठा फल होता है, नरम होता है, बहुत ही मधुर होता है, अच्छा होता है। और अगर उसके साथ में रहेंगे, उनका सुनेंगे तो आपको नारळ कठीण दिसे बाहेर, नारळ जैसा कठिन दिखता है बाहर, खोबरे अरुवार, खोबरे मतलब जो खोबरा होता है, भीतरी मतलब उसके अंदर, आप देख सकते हो जब नारियल आप लाएंगे ऊपर से टनक होता है, अगर सर पे मारे तो सर फूट जाएगा, है ना। तो इतना वो कड़क होता है, किसी चीज़ पे पटकने के लिए उसको तभी फूटता नहीं है। कोई कोई लोग क्या फरसी पे फोड़ने जाते हैं, फरसी फूट जाती है पर वो फूटता नहीं है, इसलिए हम पतरे का यूज़ करते हैं। तभी इतना होके भी उतना हार्ड होके पर जब अंदर से फूट जाता है, जब उसके अंदर आप देखते हो कोमल नाजुक, अरुवार मतलब कोमल नाजुक मऊ आपको खोबरा मिलता है अंदर खाने के लिए। उसी तरह तैसे मतलब उसी तरह साधुचे अंतर मतलब साधु का जो मन होता है, यहाँ पे अंतर मतलब मन है ना, यहाँ पे समझ लीजिए अंतर मतलब डिस्टेंस नहीं, मन, शब्दशः अर्थ मत लीजिए इसका। साधुचे अंतर, ये मन जो होता है वो यहाँ पे समझाया गया है। उपदेश मतलब ज्ञान ना, यहाँ पे क्या समझाया गया है, बोधि ओसंडले, है ना। उसी तरह से उनका जो मन है, उपदेश है, वो बहते रहता है, वो हमेशा बहाते रहता है, मतलब वो रुकता नहीं है, वो कभी अपने तक अपना ज्ञान रखते नहीं, ज्ञान अपने तक रखते नहीं है, वो दूसरे को समझाने की कोशिश करते हैं, दूसरे तक नॉलेज देने की कोशिश करते हैं, अपने तक सीमित नहीं रखते हैं और हमेशा अच्छा अच्छा ही अच्छे को बताते हैं। जो उनके साथ में रहेगा, बुरा इंसान भी उनके साथ में रहा तो भी वो अच्छा ही बताने की कोशिश करते हैं। इतने वो मृदुर, वो आराम, अंदर से नरम और ज्ञान से भरे होते हैं, ज्ञान से भरे होते हैं, ये यहाँ पे समझाया गया है। काय का एग्जाम्पल दिया गया है उसके लिए, नारियल का। आइए आगे देखते हैं। ऐसा सद्गुरुशी धरा भाव, मतलब ऐसा मतलब असा, इस तरह से सद्गुरुशी मतलब चांगले लोगों से, अच्छे लोगों से, सज्जन लोगों से, धरा भाव मतलब भावना, अपने सज्जन लोगों से ऐसा भाव रखना चाहिए। तो कैसा करावा उपाव, तो वो किस तरह हम उपाय करना चाहिए वो हमको समझाते हैं। हमने किस तरह से ज़िंदगी जीना चाहिए वो भी हमको समझाते हैं। तो कैसा मतलब कसा, किस तरह से, वो यहाँ पे समझा गया है। इलाज वो हमको समझाते हैं, उपाय मतलब इलाज। शेखमहंमद सांगती सेवा, शेख मोहम्मद क्या कहते हैं, सांगती मतलब बताना, सेवा मतलब सेवन करावे, ऐकावे, है ना। क्या क्या सुनना बोलते हैं वो, सभे श्रोत्या प्रति, मतलब सभेतील जो श्रोते हैं, लोग सुनते हैं, ऐकणाऱ्या लोकांना, जो लोग सुन रहे हैं उस तरह से आपने बैठ के सुकून से उनका उपदेश सुनना चाहिए, उनके तरफ अच्छा भाव रखना चाहिए, अच्छी नीयत से उनकी, अच्छे नीयत से उनके शब्द सुनना चाहिए, ना कि बुरे नीयत से। अपना पूर्वाग्रह खत्म कर देना चाहिए और नेक दिल रह के उनकी चीज़ चीज़ सीखे तो आपको अच्छे इंसान के लक्षण भी समझ में आएंगे और वो अच्छा इंसान किस तरह पहचानना है वो भी समझ में आएंगे। तो आपको समझ में आया इस कविता में आपको क्या-क्या समझाया है। ये इसमें एक केतकी, फणस, नारळ, सदगुरु जो लोग बताए हैं, ये WORD आपको समझाने के लिए है, ना कि आपको परेशान करने के लिए। तो समझ लीजिए, जिस तरह से इंसान अच्छा बात करेगा, अच्छा बोलेगा, उस पर कितना भी प्रहार किया जाए तभी वो हमेशा अच्छा ही बात करेगा। जिससे नारियल का एग्जाम्पल दे रहे हैं यहाँ पे, अगर नारियल को आप फोड़ के फोड़ते हो तो आपको बुरी चीज़ नहीं देता है, वो, वो अच्छी चीज़ देता है। उसी तरह से इंसान अगर अच्छा हो, आप कितना भी उसको परेशान करें तो आपको वो अच्छी सलाह देगा आखिरी में, ना कि बुरी। वो अच्छे इंसान की पहचान होती है। इस तरह से आपने भी अच्छे इंसान पहचानने की जो सलाहियत है वो यहाँ पे बताई गई है, उसके कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं, वो आप समझ लीजिए। आइए आगे चलते हैं, इसके क्वेश्चन आंसर हम देखेंगे।
यहाँ पे कृति करा बताया गया है। खालील आकृति पूर्ण करा। अभंगात उल्लेखलेली फुले व फळे, जो अभंग में फूल और फल जो आए हैं उनके नाम बताइए। उल्लेखले मतलब बताना, समझाना। अभंग मतलब ये कविता है। उल्लेखलेले मतलब समझाना, बताना। कौन सा कौन सा उल्लेख आया है, कौन सा कौन सा लिखा गया है इस कविता में? इसमें केवड़ा, फणस, नारळ, ये तीन। केवड़ा एक फूल है, फणस ये नारळ है मतलब, और नारळ ये, ये सब समझाया गया। फणस ये फल है, नारळ भी ये फल है। आइए आगे देखते हैं। एका वाक्यात उत्तरे लिहा। संत शेखमहंमद यांनी केलेले उपदेश। इन्होंने कौन सा उपदेश किया, मतलब कौन सी शिकवण आपको दी, क्या समझाया है? इन्होंने समझाया है आपल्याला सद्गुरुशी चांगला भाव धरायला हवे। मतलब हमने सद्गुरुशी मतलब अच्छे लोगों से अच्छी नीयत रखना चाहिए, अच्छी नीयत से उनकी बातें सुनना चाहिए। ये इम्पॉर्टंट चीज, महत्वपूर्ण गोष्ट त्यांनी आपल्याला या अभंगातून सांगण्याचा प्रयत्न केलेला आहे। आगे देखते हैं, वैशिष्ट्ये शोधून खालील तक्ता पूर्ण करा। उन्होंने यहाँ पे कुछ नामें बताई है, उनकी खूबियाँ सोचो, आपको शोधना है और लिखना है, है ना। बाह्यांग और अंतरंग ये दो आपको चार्ट दिए गए, वो आपको पूरा करना है। केतकी अभंगात आलेल्या गोष्टी व व्यक्ती। केतकी एक फूल है, काट्यांनी वेढलेले उसका झाड़ रहता, बाहर से कांटेदार होता है, पर उसका अंतरंग, अंतरंग अंदर से किस तरह से निकलता है, सुगंधी फूल उसके अंदर आते हैं। फणस सर्वांगीण कांटे, सब तरफ से कांटे से भरा होता है, पर अंदर फल होता है, है ना, ये यहाँ पे समझाया गया है। नारळ आप देख सकते हो, बाहरून कठिन, बाहर से बहुत हार्ड होता है, अंदर भीतर खोबरे, अंदर खोबरा आपको मिलता है। संत अंदर से कठोर शब्द होता है, अंतरंगात परोपकार आपको मिलता है, अंदर से परोपकार में वो समझाया गया है। चलिए आगे देखते हैं। ये स्वमत हमने आपको लिख के बताया है, वो किस तरह लिखे हैं, आइए आगे चलते हैं। ये देखिए, अभंगाच्या आधारे साधुत्व ओळखण्याचे निकष। निकष मतलब कुछ नियम होते हैं, वो आपको यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। अभंगाच्या आधारे साधुत्व ओळखण्याचे निकष सांगा। उसका उत्तर है, साधुत्व ही दुर्मिळ गोष्ट है। ये बहुत हार्ड और बहुत तपस्या के बाद और बहुत मेहनत के बाद मिलती है, दुर्मिळ इसे कहा जाता है। बहुत रियर चीज होती है दुर्मिळ मतलब। म्हणून साधुत्व ओळखण्या, ओळखायला शिकले पाहिजे। इसलिए साधुत्व मतलब अच्छा इंसान पहचानने को, ओळखायला मतलब पहचानने को समझना चाहिए और सीखना चाहिए। असे संत शेखमहंमद या कवितेतून आवर्जून सांगतात। श्रोत्यांच्या सभेला उद्देशून ते म्हणतात। जो लोग उनके सभे में बैठे हैं, उद्देशून मतलब उनके तरफ होके वो बोलते हैं। केतकी काट्यांच्या फेऱ्यात जखडलेली असते। केतकी जो झाड़ होता है वो कांटे के दार होता है सब तरह से, परंतु आत सुगंधी केवडा असतो, पर उसके अंदर जो खुशबू देने वाला वो फल होता है वो बहुत ही सुगंध और अच्छा होता है। वरून काटेरी असलेला फणस आत रसाळ मधुर गरे असतात। मतलब जो ऊपर से कांटेदार दिखना है फणस, आपको अंदर आप फोड़ेंगे तो इतना रसाल और नरम होता है, खाने में मजा आता है। नारळ वरून टणक असला तरी आत मुलायम कोमल खोबरे असते। नारळ अगर ऊपर से हार्ड भी हुआ तो अंदर मुलायम कोमल अंदर खोबरे होते। तसे साधूचे मन असते। साधूची वचने वरवर कठोर वाटली तरी त्याच्या हृदयात बोधाचे अमृत दडलेले असते। अगर साधु कोई अच्छा है, लोग अपने को अच्छी चीज़ बोलने जाए तो आप ना, नाराज़ हो जाते हैं, आप बोलते हो हमारे दिल सरकार नहीं करन दे रहे, पर जब आप सोचेंगे वो लोग अच्छा ही बताते हैं, पर आपको बुरा लगता है, क्योंकि हमेशा आप लोग को शैतान बहकाता है, बुरे चीज़ों की तरफ उकसाता है, उसी तरह पाप करने को लगाता है, गलत काम करने को लगाता है, पर अच्छे काम जब आपको बोले जाते हैं आप वो लोग आपको बुरे लगते हैं, है ना। जो आपकी एज है उसके हिसाब से आपके माँ बाप आपको बुरे लगते हैं, टीचर बुरे लगते हैं, पर बाकी सब जो आपको हिसाब से काम करते हैं वो अच्छे लगते हैं। तो यही चीज़ यहाँ पे समझनी है आपको। जो अच्छा इंसान होता है वो हमेशा अच्छी बात करता है, पर सही बोलने की वजह से लोग उसको बुरा मानते हैं। ते प्राशन करणे म्हणजे साधुत्व ओळखणे है। वो समझना, अच्छी चीज़ें आप आत्मसात करना, आपके अंदर उसको इख्तियार करना, ये समझाना मतलब साधुत्व ओळखणे है, ऐसा यहाँ पे उन्होंने समझाया। ये हमने आपको हमारे हिसाब से लिख के बताई है, आप अपने हिसाब से भी लिख सकते हैं। आइए आगे देखते हैं। सद्गुरूंचे शब्द कठोर असले तरी त्यांचे अंतःकरण कोमल असते, या ओळीचा अर्थ स्पष्ट करा। इस लाइन का आपको अर्थ स्पष्ट करना है। कोणत्या लाइन का? सद्गुरूंचे शब्द कठोर असले तरी त्यांचे अंतःकरण कोमल असते। आइए देखते हैं उसका क्या अर्थ होता है। माणसाच्या जीवनाला जो सन्मार्ग दाखवतो, सन्मार्ग मतलब सही रास्ता, जीवन मतलब आपका जीवन, त्यास सद्गुरू म्हणतात, उसको सद्गुरू म्हणतात। सद्गुरू लोकांना नेहमी बोधाचा प्रसाद देतात, मतलब सद्गुरु जो लोग होते हैं वो हमेशा लोगों को अच्छा सिखाते हैं। प्रसंगी सद्गुरु कठोर बोलतात, अगर जरूरत पड़ी तो वो अच्छा बोल और जोर से बोलते हैं, पण त्यांच्या हृदयात अमृताचा झरा वाहत असतो, पर उनके दिल में हमेशा नरमाई और अच्छी चीज़ बसी होती है। तो प्राशन करणे हे आपले परम कर्तव्य ठरते। वो आप आत्मसात करना ये हमारा पहली ड्यूटी बनती है।
काटेरी केतकीच्या झाडात सुगंधी केवडा जन्मतो. काटेरी जो झाड़ होता है उसमें सुगंधी केवड़ा जन्म लेता है. अंगावर काटे असलेल्या फणसाच्या आत मधुर रसपूर्ण गरे असतात. जो फणस होता है उसके अंदर रसपूर्ण गर होता है. जो फणस जो फल होता है वो अच्छा होता है. आप फल में लाइए और खाइए, आपको समझ में आएगा ये एग्जाम्पल क्यों क्यों आपको दिया गया है. नारळ वरून कठीण असतो परंतु आत नाजूक मुलायम गोड खोबरे असते. वो आप देखेंगे ऊपर से टनक हार्ड एकदम लगा, तभी जब आप फोड़ेंगे उसको तो उसके अंदर अच्छा मुलायम अच्छा आपको खोबरा मिलता है. त्याप्रमाणे सद्गुरू कठोर शब्दात जरी बोलतात असले तरी त्यांचे अंतःकरण लोण्यासारखे मऊ असते. तभी उनका जो अंतःकरण होता है वो एकदम मऊ होता है, वो अच्छा होता है. उसी तरह से हर इंसान ऊपर से अगर हार्ड भी दिखा, सही बोलना जाया तो उसका बुरा नहीं मानना चाहिए और वो अच्छा ही समझाता है, उसकी अच्छा ही देखना चाहिए अपने को. ये उपदेश यहाँ पे आपको कहा गया है. अपना पूर्वाग्रह हटा देना चाहिए और अच्छाई की नज़र से देख के उनकी हर चीज़ आपको मानना चाहिए. इसी तरह के वीडियो के लिए हमारे साथ बने रहिए ताकि आपको सारा वीडियो समझ में आए और आप हर चीज़ से इख्तियार हो सके. और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हर चीज़ समझ में आए.